सो येस प्लेस पे आने के बाद लोग एंजॉई कर रहे है यहाँ पे and I am very much happy कि प्रवीन होराइजन की जर्सी ऐसे मुंबई के आउट्सकर्स में कोने कोने में पोहुच रही है हलो चैंपियन्स वेल्कम टू माई चैनल प्रवीन होराइजन इसे कहते है सिंगल ट्रैक ट्रेल और ऐसे से रिटेल में मज़ा आता है क्योंकि बीच में थोड़ा सा जो वाटर पोर्शन आता है या मड़ भी आता है so it will give you that adventure मुंबई में लंबे ट्रेल्स मिलना मुश्किल है आज का राइट बहुत ही शॉर्ट है और स्वेट होने वाला है खास करके मौनसुन में मतलब मेरे चैनल पर आप बहुत सारे प्लेस देखोगे जहाँ पर आप जा सकते हो तो आज के वीडियो में भी ऐसी एक ट्लेस है जो है चिनना क्रिक यूज़ली लोग एक कॉमन स्पॉर्ट पर चले जाते है बट आज हम कुछ नया स्पॉर्ट एक्स्प्लोर करेंगे चिनना क्रिक के यहाँ पर तो फटाफट वीडियो के शुरौत करते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्स्राइब भी कर लेना ताकि ऐसे ही अच्छे वी अभी अभी जब मैं यहाँ पर एंटर कर रहाता तो कुछ बाइक वालों ने मुझे पूछा कि आगे बाइक जाती है क्या मैंने स्ट्रेट फॉर्ट उनको बूला कि भाई मॉनसुन के टाइम पर आगे बाइक जाएगी नहीं जाएगी पता नहीं ऐसा बोलना पड़ता है क क्योंकि I don't want to them to come basically we are exploring nearby areas to this water body और ठीक है let's see हमें भी पता नहीं actually मेरे लिए भी यह new trail है बट ऐसे ही interesting trail explore करना बहुत मज़ा आता है अपने MTB पे और you never know कि आपको क्या surprise आगे मिले but you have to be very careful क्योंकि बहुत dense vegetation बढ़ गया मॉनसुन की वज़े से और trail पे क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है क्योंकि such kind of places is natural habitat for many creatures reptiles so careful होना पड़ेगा बट मज़ा आ रहें trail भी बहुत जादे एंज्योई कर रहें और मेरे पीछे विराज विराज कैसा लग रहें मज़ा रहें मज़ा रहें और मैं पूरा एक हाथ से cycle चल रहा हूँ one-handed कि गिरू ना वाव वाव ट्रेल काफी स्मूथ है वैसा ट्रेल काफी स्मूथ था लेकिन न एसा कीचड़ वाला न इता फ्लो ही था पूरा थोड़ा sleep हो रहा है बट दा है वो तो हो गाई कि इतना बारिश है तो उतना हो गाई वो बेड़ वेरी नाशनल वाव भाई थोड़ा आगे आगे की तरफ देखके चलाना सब लोग यहां से अंदर गए आई डोंट नो कि अंदर कहां पर लीड करेगा लेट सी सब लोग गए तो मुझे भी जाना पड़ेगा चलो माई एंटीबी प्लेस पे आने के बाद लोग एंजोई कर रहे है यहां पर एंड आएम वेरी मच हैपी कि प्रवीन होराइजन की जर्सी ऐसे मुंबई के आउट्सकर्स में कोने कोने में पहुच रही है स्वपनिल बहुत ही खुश है और उसके जर्सी का आज फर्स डे है प्रेजंट करती है वाँ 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 फ्लेस तो यहां पे थोड़ा हम रिलाक्स हो जाएंगे हमारी साइकल्स वहां पे रिलाक्स हो रही है हर एक की और बहुत मजा रहे है वाटर फ्लो जोए बहुत ही जादा है बटा भी ऐसे मॉंसून है प्रोही मुझे बात बताना यह तुमने पहले देखा था किया और यहां पे आके खास करके तुम्हारी साइकल से आख तुम्हें कैसा लग रहा है तो ओवर टुई यह पलेस तुम्हे ने कभी देखा नी ता इस फंटास्टिक अन्ड वाँ फिल रिफ्रेशिंग संडे मॉर्निंग ऐसा साइकलिं तूर जा यहां पर आने के लिए खौँपल चाहिए अगर अपनी साइकल अपनी साथ हो और क्या चाहिए स्वपत् sobie लगा बहुत अच्छा लगा दी अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा ना लगा चैनल लग मेरे को लगा कि वैसे यह होगा एक चोटा सा पॉंट टाइप बट यह तो मस्ट रिवर टाइप एक दम तुम्हारे साथ किसी को लाओगे तो साइकलिस्ट को ही लाना नहीं तो तुम देख सकते हो कितना सारा कच्रा पड़ा हुआ है सो वी डोंट वोंट एनी पिकनिक स्पॉर्ट सिकर की जहां पर धूंटे फिरे कि ऐसे स्पॉर्ट मिले जहां पर हम एंजॉय करें और कच्रा डाल के निकल जाए यह सब में हितने बीयर बॉटल जप हो रहे है पूरा राइड अवरता पूरा ट्रेल एंजोय के और यह सब ला कि आपके साथ कोई तो एक experience cyclist होना चाहिए जिसको वो जगे का पता हो अधर्वाइस देखो unknown places आप explore कर सकते हो बट आगे जाके क्या difficulties आ सकती है वो पहले से आप गौज नहीं कर सकते हो so it is surprise to you और मेभी वो थोड़ा सा fatal भी हो सकता है so I will advise कि कि किसी experience cyclist के साथ ही ऐसी सारी जगे explore करना ऐसे नेशर प्लेस पर ये व्लॉग यहीं पर खतम करते है क्योंकि आगे जब city में जाएंगे तो आपको क्या देखने मिलेगा रोड उससे अच्छा है कि आप ये व्लॉग का शुरुआ जितनी excitement में हुई है उसकी ही amazing excitement में ये व्लॉग खतम हो जाए और ये है लेशर प्लेस मेरे साथ आज मेरे तीन साइकलिंग बड़ीज है उसमें से स्वपनिल ने मेरे प्रवीन होराइजन की जर्सी पहनी है बहुत ही अच्छी जर्सी है अगर आपको बाय करनी हो तो मैं उसकी लिंक दे दूंगा आप ज़रूर चेक करना डो टाइप के वर्जन स है यह जर्सी के और फुल्स और हाफ स्लीब्स दोनें बे भी यह जर्सी अवेलेबल है तो आप यह ले सकते हो जर्सी इफ यू वांट साइकलिंग के लिए बहुत ही बढ़िया जर्सी है वाटर प्रूफ कॉकेट इसको आल वेदर वेरेबल बना देता है और थैंक यू सो म लिए मैं जरूर कोशिश करूंगा सो चलो बाइगाइश मिलते हैं ऐसे नेक्स राइड्य पे वाइब राइब ऐसे हैं सब्सक्क्र्स एफिट से हल्दी एंड कीप एक्ट्पोरिंग नियु साइकलिंग होराईजर्स और मिलते हैं नेक्स राइड पे बाई केड़ी कि वाद भाद पुडिर समय है I just need this to be real I don't need no fairy tale You don't need to kill a dragon for me I don't need no fairy tale I don't need no We run and go still Every time Whatever it is, I keep on crying Cause it ain't hard to forgive When you know what it's like That's why I'm better with and without you Oh, I'm on it I want it But why Do you seem to call in your eyes I can't tell if you're here or you're out there Do you wanna be out there You don't need to be prince charming to me I just need this to be real I don't need no fairy tale You don't need to kill a dragon for me I don't need no fairy tale Praveen Horizon Bicycle ETAG I don't need no fairy tale I don't need no fairy tale I don't need no fairy tale I don't need no fairy tale